नमस्कार, सलाम। न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है। नोटबंदी को लेकर आरटीआई के जरिए हुआ नया खुलासा इस शक या आरोप को पुख्ता करता है कि इसके पीछे किसी का निजी हित ज़रूर था, वरना कोई वजह नहीं थी कि आरबीआई की चेतावनी के बावजूद नोटबंदी लागू की गई, जिससे देश को सिर्फ परेशानी और नुकसान के अलावा कुछ नहीं मिला। इसी सब पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं न्यूज़क्लिक के एडिटर इन चीफ प्रबीर पुरकायस्थ जी। प्रबीर जी, सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को ये बताइए कि आरटीआई के जरिए नोटबंदी को लेकर क्या नई जानकारियां सामने आई हैं और वो क्या नए सवाल उठाती हैं।
पहली बात तो मैं इस बात पे कहना चाहूँगा कि ये हम ये ना समझे किसी की निजी हित था या नहीं था। सवाल है कि नोटबंदी एक बहुत बड़ा कदम था देश पे। सरकारी मुताबिक कुछ कार्य प्रणाली है जिसको चाहे प्राइम मिनिस्टर हो चाहे आरबीआई का गवर्नर हो, सबको उसको फॉलो करना चाहिए। आरबीआई की कुछ अख्तियार है, उसकी कुछ ऑटोनॉमी है, उसकी कुछ पावर्स है, सरकार की कुछ पावर्स है और आरबीआई एक ऑटोनॉमस हो और ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए, बल्कि बल्कि इसके साथ साथ सरकार के कुछ निर्देश को भी उनको मानने की ज़रूरत है। तो ये आरबीआई और सरकार के बीच में जो संबंध है ये भी हमें देखना चाहिए।
नहीं, माफ़ कीजिए, मैं इसलिए मैंने कहा कि जो खुलासे आ रहे हैं कि आरबीआई से इनकार कर रही थी, तो फिर क्या वजह हो सकती है? क्या कोई किसी का आ, आ, कोई हिडन एजेंडा कि नोटबंदी से क्या क्या केवल एक व्यक्ति की इच्छा?
नहीं नहीं, हिडन एजेंडा हो सकता है, निजी स्वार्थ था नहीं था, इससे ये साबित अभी तक नहीं होता है।
हाँ, ये एक आरोप है, एक शक है लोगों को।
तो सवाल हमारा ये है यहाँ पर होनी चाहिए कि कानूनन जो नोटबंदी हुई है कानूनन तरीके से हुआ है और या तो गैर कानूनी तरीके से हुआ है, और क्या इसमें आरबीआई की जो पावर्स है इसको ओवर ओवरकम किया गया है सरकार सरकार द्वारा, जो उन्होंने जो पदक्षेप उठाए हैं, ये सवाल हमारे सामने है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि निजी स्वार्थ की बात नहीं है, कानूनी तरीके से हुआ है या गैर कानूनी तरीके से हुआ है, और क्या इसमें ग्रे एरियाज है जिसको हमारे जिस पे हमारी नजर आनी चाहिए।
तो आरटीआई क्या खुलासा कर रही है?
तो आरटीआई ये खुलासा कर रही है कि नोटबंदी की डिसीजन जो सब पूरे देश को अनाउंस किया प्राइम मिनिस्टर ने रात में आठ बजे, वो साढ़े पाँच बजे वो डिस्कशन शुरू हुआ था आरबीआई में नोटबंदी करने का। इसका मतलब फैसला नोटबंदी का हो चुका था। आरबीआई गवर्नर्स के सामने उसमें 16 डायरेक्टर्स मौजूद थे आरबीआई बोर्ड के, 16 मेंबर ने इसको चर्चा किया, पर डिसीजन नोटबंदी का लगता है हो चुका था, सब तैयारी हो चुके थे, क्योंकि साढ़े पाँच बजे मीटिंग बुलाई गई और आठ बजे तक देश को ये प्राइम मिनिस्टर का घोषणा वो ऑल इंडिया रेडियो, टेलीविज़न वगैरह के ज़रिए मिल गया था।
तो मतलब ये माना जाए कि उसमें फैसला हुआ या उसमें सिर्फ एक सूचना दी गई कि हम ये करने जा रहे हैं?
कहेंगे ये बात कि हाफ एंड हाफ जिसे कहते हैं, मतलब 16 मेंबर बोर्ड ने उस पर मुहर लगाया, हम इसको मानते हैं कि मुहर लाया लगाया होगा। उनको क्या चर्चा करने का मौका दिया गया था? ये क्या सुचिंतित सुपरिकल्पित एक सिद्धांत था? यह ज़बरदस्ती आरबीआई के बोर्ड पे थोपा थोपा गया था जो आरबीआई ने मान लिया? आरबीआई बोर्ड इससे इनकार क्या कर सकता था? ये सवाल ज़रूर खड़े होते हैं। और अहम इस बात भी है कि जो बातें छः महीने से जो आरटीआई में आया है, छः महीने से आरबीआई गवर्नर और सरकार के बीच में बातचीत चल रही थी। हमको ये भी मालूम है कि raghuram rajan इसको पहले इनकार किया था, कहा था कि ये पदक्षेप से black money कम नहीं होगा। और ये भी आरटीआई के ज़रिए आया है कि उस वक्त बोर्ड के मेंबर्स, कुछ मेंबरों ने सवाल उठाए थे और उन, उन्होंने दो चीज़ पे सरकार की जो सरकार जो रख रहे थे उसको खिलाफ उन्होंने अपनी बातचीत कही। दो चीज़ क्या थी? एक था कि ये कह रहे थे कि जितना पाँच सौ हज़ार रुपये के नोट जितना बढ़ा है उस तरह इकोनॉमी नहीं बढ़ा। तो ये उनका कहना था। ये साबित करता है कि black money बहुत इकट्ठा हो रहा है क्योंकि एक्स्ट्रा नोट छापी जा रही है। तो बोर्ड के वहाँ जो मेंबर्स थे, किसने कहा नहीं मालूम, किसी ने इस बात का पुष्टि की कि ये आप गलत तथ्यों के आधार पे कह रहे हो, क्योंकि जब आप नोट कितना बढ़ा है आप ये कह रहे हो, ये नोट बढ़ने की संख्या की बढ़ने की आप अब ये नहीं देख रहे हो कि इन्फ्लेशन है, तो इसीलिए मुद्रास्फीति क्योंकि होती है, मुद्रा के मूल्य कम होता है, तो नोट बढ़ना आप तो एक्चुअल टर्म्स में, जिसको नॉमिनल टर्म्स में कहते हो, और जो इकोनॉमी बढ़ने की बात है वो इन्फ्लेशन एडजस्ट करके कह रहे हो, तो दो आंकड़े जो आप दे रहे हो उसका बेस अलग है, उसको कॉमन बेस में अगर ले ले आया जाता तो जितने परिमाण मुद्रा बढ़ा है और जितना इकोनॉमी बढ़ा है बढ़ा है करीब करीब बराबर होता अगर दोनों को आप इन्फ्लेशन से एडजस्ट करते या दोनों को इन्फ्लेशन से एडजस्ट नहीं करते, एक को करते हैं एक को नहीं करते, ये गलत है। तो एक तो बात ये आई थी,
नहीं तो ये सब चर्चा उस आरबीआई की बैठक में हो रही थी जो मिनट्स हमारे सामने आए हैं उसके।
हो रही थी।
जी
हाँ, तो ये उस मिनट्स में किसी बोर्ड मेंबर ने दर्शाया था कि आप जो आंकड़े पेश कर रहे हो वो गलत है।
तो एक तो ये था। दूसरी बात ये भी कहा गया था, black money जो है वो नोटों में नहीं होती है। black money जो और भी रिपोर्ट सरकार के पास है, National Institute of Public Finance की इस पे स्टडी है, जो साफ कहता है कि black money गोल्ड में रह सकता है, ज़मीन में रह सकता है, बिल्डिंग में रह सकता है, स्टॉक्स में रह सकता है। तो black money नोटों में बिस्तर के नीचे अलमारी में बंद नहीं मिलता। तो black money का स्टॉक जिसे कहते हैं, जो black money उसका स्टॉक ये रूप नोटों में नहीं रखा जाता है, it is kept in property. तो प्रॉपर्टी के हिसाब से रखा जाता है, इसीलिए नोटबंदी से उस पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। तो दो ठोस बात कहा गया था, और ये भी कहा गया था जो आप कहते हैं टेररिस्ट फाइनेंसिंग वगैरह,
जी जी, मैं यही ये कह रहा था कि मतलब जो अचीव करना था नोटबंदी से उसके लिए पहले ही शंकाएं बैठक में आ गई थी कि हम शायद ये अचीव ना कर पाएँ। तो मैं यही कह रहा था कि नोटबंदी को लेकर सबसे बड़ा दावा था काले धन का खात्मा, नंबर दो आतंकवाद का खात्मा, तीसरा जो नकली नोट फर्जी करेंसी है उसे ख़त्म करना। क्या ये तीनों, और बाद में एक गोल बदला गया, कहा गया कि डिजिटल इंडिया के तहत कैशलेस इकोनॉमी, तो क्या ये गोल हम अचीव कर पाए, ये प्राप्त कर पाए?
कैशलेस इकोनॉमी तो आपने जो कहा बहुत बाद में आया था। पहले तो आया था कि black money ख़त्म करेंगे, इसके बाद कैंपेन ये चल रहा था कि टेररिज्म ख़त्म हो जाएगा क्योंकि वो फर्जी नोट छाप के पाकिस्तान हम हिंदुस्तान में भेज रहा है। तो ये भी उस वक्त जो स्टडीज़ हुए थे, ये भी स्टडी था, फर्जी नोट के संख्या बहुत कम मात्रा में हिंदुस्तान में है।
वही अब दो साल इसको हो गए, तो आज अब हम लोग ये इस पर चर्चा कर रहे हैं, तो जो उस समय आशंकाएं जताई गई थी और जो आज की स्थिति है उसे आप किस तरह मेल मिलाकर किस तरह देखते हैं कि
देखिए, पोस्टमार्टम बाद में करें, उस आरबीआई की बैठक में क्या बातचीत हुई थी उसको पहले करें। तो उस वक्त बोर्ड मेंबर ने यह भी कहा था कि फर्जी नोट इतना नहीं है, तो इसीलिए ये एक बहुत बड़ा कारण नहीं हो सकता नोटबंदी की, जिससे देश की इकोनॉमी पे बहुत बड़ा धक्का पहुंचेगा। 86% ऑफ आप जितने नोट्स है उसको आप ख़त्म कर रहे हो, इस पे इकोनॉमी पे असर पड़ेगा, लोगों के दैनंदिन जीवन पे असर पड़ेगा, और दोनों हकीकत है हुआ। तो इसीलिए अगर पोस्टमार्टम करें तो हकीकत है कि 99 पॉइंट कुछ परसेंट नोट रिजर्व बैंक पे वापस आए हैं, इसीलिए फर्जी नोट वापस आए इसको हम नहीं मान सकते। अभी तक कोई तथ्य नहीं आया इतने सारे फर्जी नोट आए हैं या इतने सारे फर्जी नोट नहीं आए हैं, दोनों नहीं है।
नहीं है।
तो एक तो ये बात है कि जितने आपके बैंकिंग सिस्टम में जब पैसा वापस आया तो black money बिस्तर के नीचे रह गया, वापस नहीं आया, पर ये भी नहीं हुआ। और फर्जी नोट नहीं आएगा ये भी नहीं हुआ। तो दोनों तो जो बताए बताए गए थे वो गलत साबित हुआ। और अगर ये था कि फर्जी नोट के ज़रिए टेररिस्ट अपना काम कर रहे हैं तो ये बात दो तरह से गलत साबित होता है। एक तो फर्जी नोट इतने आए नहीं, दूसरी बात है कि जिसको आप टेररिज्म कह रहे थे, जिसमें कुछ हद तक कश्मीर की अंदरूनी परिस्थिति भी जिसके लिए जिम्मेदार है, उसको देखते हुए ये भी है कि हताहतों की संख्या इस वक्त पहले से ज़्यादा है, तो इसीलिए ये भी हमले जारी है, इस पे आप और बातें कहे जा रहे हो।
और हमले भी, जी।
तो टेररिज्म आपको black money से ख़त्म हो जाएगा, black money ख़त्म करके नोटबंदी से ख़त्म हो जाएगा, आपके सामने है ये कितना सही है कितना सही नहीं है। तो पोस्टमार्टम तो demonetisation के खिलाफ जाता है। सवाल आज की ये है कि आरटीआई में भी ये साफ बताया गया था ही होने वाला है जो हुआ। दूसरी बात, सिद्धांत पहले ले जा चुकी थी, कैबिनेट इसके साढ़े पाँच बजे आपकी आरबीआई की मीटिंग हो रही है, आठ बजे घोषणा हो रही है, कैबिनेट भी इसके बीच में मिला। तो ये सब औपचारिक तौर पे आपने अगर किया होगा, हकीकत तो यह है डिसीजन पहले हो चुकी थी, इसके बाद अनाउंसमेंट हुआ।
जी।
और आरटीआई के तहत ये भी बताई जाती है कि आरबीआई से ऑफिशियल इंटीमेशन नोटबंदी का इसका करीब साठ एक दिन बाद आया। इसका मतलब कि अगर कहा जाए गैर कानूनी तरीके से जो रिजर्व बैंक का डिसीजन था कैबिनेट ने लिया, रिजर्व बैंक से मौखिक सम्मति ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा कह सकते मिली, और असली रेजोल्यूशन उस गवर्निंग बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का, रिजर्व बैंक का, और उसको इंटीमेशन इसके साठ दिन के साठ एक दिन के बाद आया। तो लगता है कि एक हिसाब से वैसा ही हुआ जैसे इमरजेंसी सन पचहत्तर में घोषणा की गई थी। कैबिनेट बाद में मिले, प्राइम मिनिस्टर की चिट्ठी इमरजेंसी की डिक्लेरेशन के साथ फ़खरुद्दीन अली अहमद साहब को मिला था, उन्होंने दस्तखत किया था रात के बारह बारह एक बजे या ग्यारह बजे दस्तखत किया था, और उसके बाद इंदिरा गांधी की बयान वहाँ पर ऑल इंडिया रेडियो में और टेलीविज़न में उस वक्त प्रोपोगेट किया गया था। तो लगता है करीब करीब उसी तरह ये आरबीआई की इमरजेंसी डिक्लेरेशन की तरह जो नोटबंदी की गई है। प्राइम मिनिस्टर इसको डिसीजन लिए, कैबिनेट पता नहीं कब उसको सूचना दी गई थी, और हमको अभी मालूम है कि आरबीआई का बैठक साढ़े पाँच बजे हुई, आठ बजे के घोषणा के लिए, और उसका ऑफिशियल इंटीमेशन आरटीआई के तहत ये भी खबर ये है कि ऑफिशियल इंटीमेशन इसके साठ एक दिन बाद सरकार को मिली थी आरबीआई से। तो मैं समझता हूँ इस पे बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं प्रोसीजर्स पे, आरबीआई और सरकार के रिश्ते पे। और यही मेरा इस हिस्सा इस वक्त जो है मेरा ये ठोस बात मैं आपके सामने रखना चाहूँगा कि बात इस वक्त यही है, इस सरकार जो इंस्टीट्यूशंस है गवर्नेंस की, आरबीआई हो, सीबीआई हो, इन सब में जिस तरह से दखलंदाजी कर रही है, तो ऑटोनॉमी जो इंस्टीट्यूशंस की होनी चाहिए वो हो नहीं रही है। और आखिरी बार बात आपने दे, देखा है अभी कि जो स्टेटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन है जो आंकड़े इकट्ठा करके जनता और सरकार को देती है, वो आंकड़े भी ये तो गलत दी जा रही है, हाँ। ये तो जब स्टेटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन कुछ देना चाहती है उसको रोक दिया जाता है, बोलता है कि ये आंकड़े सही नहीं है।
या डिनाई कर दिया जाता है।
इस पे और एक बात भी आपको देखनी पड़ेगी कि डिसीजन ली गई थी कब और कब इसका खुलासा हुआ, इस पे 28 महीने लगे। दूसरी बात ये भी देखनी पड़ेगी कि आरबीआई की जो डिसीशंस है बोर्ड की, ये मिनट्स ऑफ द मीटिंग चढ़ाई जाती है उनके वेबसाइट में, इसका मिनट्स अब तक नहीं आया।
नहीं चढ़ाएगा
तो ये आरटीआई अगर नहीं होता तो, तो ये खबर नहीं होते। तो इसने जिन्होंने आरटीआई किया था 28 महीने के बाद उन्होंने ये जवाब सरकार से निकाला, आरबीआई रिजर्व बैंक से निकाला, पर अभी तक ये क्यों छुपाया गया था ये भी सवाल है।
तो फिर क्या किसी की जवाबदेही होगी जब आरबीआई कह रहा है कि मतलब एक मोटे तौर पर ये हमारे सामने आ गया, उसने इसे सहमति पूरी तरह नहीं दी, एक मौखिक सहमति या एक दबाव में लिया गया। प्रधानमंत्री ने इसे बहुत बड़ा कदम बताया था। तो जब इसके उस समय आशंकाएं और उसके बाद के परिणाम दोनों हमारे सामने हैं, तो कोई इसकी जिम्मेदारी लेगा? उस पर कोई एक्शन हो सकता है लीगली या एक किसी और तरीके से?
मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी थी इस वक्त हमारे जनता के पास है, और जवाबदेही होगा या नहीं होगा तो इस वक्त इस चुनाव में कम से कम ये मुद्दा बनना चाहिए और आम जनता को सरकार से पूछना चाहिए, मोदी सरकार से पूछना चाहिए, जो जवाबदेही आप कह रहे हैं ये जवाबदेही लेनी चाहिए कि आपने किस आधार पे इतना बड़ा कदम उठाया, हमारी इतनी परेशानी हुई, इससे नुकसान के अलावा कोई फ़ायदा तो नज़र नहीं आया।
तो मैं यही कह रहा हूँ कि आरबीआई मना कर रहा है, ये एक्सपर्ट मना कर रहे हैं, तो क्या किसी को एक सपना आया, जैसे कि अभी मोदी जी ने कहा बनारस में मुझे एक सपना आया कि महादेव कह रहे हैं मुझे मुक्त करो, क्या कोई ऐसे ही सपना आ गया था कि नोटबंदी करो देश को फायदा हो जाएगा? किसी की राय नहीं ली गई?
सपना या दुस्सपना कुछ आया होगा, आप क्या कहें इसके बारे में। हकीकत आम जनता के पास है, जवाबदेही इस सत्तारूढ़ दल के साम, सामने बात करे आम जनता और पावर उनके हाथ में है इस वक्त।
जी, तो बहुत बहुत शुक्रिया। आ, तो साथियों, जैसे प्रबीर ने कहा कि ये सब सामने आ गया है, हकीकत जो छुपा था वो भी आरटीआई के जरिए आ गया है। ये अब जनता की अदालत में सवाल है कि वो इस पर क्या फैसला लेती है। शुक्रिया, देखते रहिए न्यूज़क्लिक।